masala chhachh हमारे पेट के लिए वरदान है गर्मियों में, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगता है और स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। इसे आप घर पर बहुत ही कम समय में बना सकते हैं। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने मिक्सी के जार में लगभग डेढ़ cup दही ऐड किया गया है, बिल्कुल फ्रेश दही है। इसे मैंने घर पर जमाया था और इसे इसमें ऐड कर देंगे। डेढ़ cup दही डालने के बाद इसमें हम लोग पुदीना डालेंगे और धनिया डालेंगे। यहाँ पर पुदीना लिया गया है, पुदीना का पत्ता हरा बिल्कुल फ्रेश पुदीना का पत्ता है, इसमें ऐड कर दिया गया है। उसके बाद साथ ही साथ हम लोग इसमें धनिया ऐड कर देंगे। यहाँ पर धनिया के पत्ते ऐड कर दिए गए हैं। अगर आप तीखा थोड़ा सा पसंद करते हैं तो हरी मिर्च भी इसमें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम लोग काला नमक ऐड करेंगे। काला नमक हमारे पेट के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। आप सादा नमक भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने दोनों डाले हैं। स्वादानुसार नमक ऐड कर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर पिसी काली मिर्च ऐड कर दी गई है। काली मिर्च के बाद यहाँ पर भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर दिया गया है। इसे तवे पर भून लिया गया था, फिर इसका पाउडर बना लिया गया है।
आधा cup पानी इसमें ऐड कर देंगे ताकि पानी डालने से दही हमारा गाढ़ा होता है। तो जो हम लोगों ने पुदीना, हरा धनिया और हरा मिर्च डाला था, आसानी से ये हमारा इसमें पिस जाए मिक्सी के जार में, क्योंकि दही हमारा गाढ़ा होता है तो आधा cup पानी ऐड कर देंगे और बाकी पानी हम लोग बाद में ऐड करेंगे चेक करने के बाद, क्योंकि हमारा दही डाला है तो ये गाढ़ा ही होगा, तो पानी इसमें ऐड करना ही पड़ेगा। बहुत ही जल्दी ये पीस कर हमारा रेडी हो चुका है, यानी दरदरा पीस चुका है, ज़्यादा नहीं पीसेंगे वरना इसमें घी निकल आएगा। ये देखिए गाढ़ा है और अब हम लोग इसमें लगभग आधा गिलास पानी और ऐड करेंगे। ज़्यादा गाढ़ा है तो इसमें हम लोग पानी ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो पानी स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको जो है गाढ़ा पीना है तो। इसमें आप आइस भी डाल सकते हैं ठंडा ठंडा पीने के लिए। अब इसे हम लोग गिलास में डाल देंगे और इसे सर्व करेंगे। इसके ऊपर हम लोग जीरा पाउडर डालेंगे जिससे हमारा और भी टेस्टी हो जाएगा। दोनों गिलास में हम लोग इसे डाल लेते हैं और मार्केट में आपको आसानी से मिल जाता है, लेकिन मार्केट में क्या होता है कई दिनों से पैकिंग होता है। इसे आप घर पर बिल्कुल फ्रेश बनाएं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए सही हो। तो ये हमारा बनकर रेडी हो चुका है। इसके ऊपर हम लोग मसाला डाल देंगे। जीरा, भुना हुआ जीरा है, जीरा मसाला इसमें ऐड कर दिया गया। भुना हुआ जीरा तवे पे इसे भून लिया गया था। भूनने के बाद इसका हम लोगों ने पाउडर बना लिया है। अब इसके ऊपर हम लोग सजाने के लिए पुदीने के पत्ते ऐड कर देंगे और ये हमारा पीने के लिए रेडी हो गया है। इसे आप गर्मियों में पिए, आपको स्फूर्ति मिलेगी और स्वास्थ्य के लिए, पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए हेल्थ के लिए लाभदायक है। इसे आप घर पर ट्राई करें, बड़े बूढ़े बच्चों सभी को पसंद आएगा और उनके स्वास्थ्य के लिए भी सही रहेगा। मैं इसी तरीके से आपके लिए ढेर सारी नई नई रेसिपी की वीडियो लाने वाला हूँ। आपको कौन सी रेसिपी चाहिए आप नीचे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें। मिलता हूँ इसी तरीके से एक नई वीडियो के साथ।